SUV India की सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली गाड़ियाँ, और आज हम ऐसी ही नौ upcoming SUVs की बात करने वाले हैं जो कि दिवाली 2024 तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। तो हो सकता है कि आपके पसंद की एसयूवी इस लिस्ट में शामिल हो सकती है। बात करते हैं नंबर वन पर, तो नंबर वन पर यहाँ पर आती है Toyota Corolla Cross. Corolla Cross एक mid size five seater SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी दस लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन सत्रह लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। कार में आपको बहुत ही शानदार लुक्स एंड डिज़ाइन मिलता है, देखने में कार बहुत ही प्रीमियम और स्टाइलिश लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में, तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको बल्ब इंडिकेटर दिए जाते हैं। 17 इंचेस के आपको अलॉय व्हील्स मिलेंगे और 200 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा। इंजन यहाँ पर आपको दो मिलेंगे, पहला मिलेगा 1.5 लीटर का नया नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन और दूसरा आपको दिया जाएगा 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 8 inch infotainment system, steering wheel mounted control, dual zone climate control, 6 airbags, ABS, EBD, blind spot monitoring, engine start stop button, ये सब कुछ आपको मिल जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है, तो फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर को ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर टू पर आती है Honda C R V. C R V एक प्रीमियम 5 सीटर SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 11 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 20 लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। कार में आपको बहुत ही स्टाइलिश, प्रीमियम और बहुत ही लग्जरी लुक्स एंड डिज़ाइन दिया जाता है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में, तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। इसमें आपको 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और आपको 197 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। इंजन इस कार में आपको मिलेगा 1.5 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। बात करते हैं इसके इंटीरियर से, तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे, स्पेस को लेकर दिक्कत नहीं आएगी। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 10 inch infotainment system, TFT driver display, heated and ventilated front seats, dual zone climate control, ADAS system भी आपको मिलेगा, blind spot, 6 airbags, ABS, EBD सब कुछ आपको दिया जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है, तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर थ्री पर आती है सुजुकी ए क्रॉस। ए क्रॉस एक mid size five seater SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 10 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर दिया जाता है। जो कार का लुक्स एंड डिजाइन बहुत ही स्पोर्टी है, देखने में कार बहुत ही प्रीमियम लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में, तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप दिया जाता है, वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको बल्ब इंडिकेटर दिए जाते हैं। 17 इंचेस के आपको अलॉय व्हील्स मिलेंगे और इसमें आपको 199 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है।
इंजन इस कार में आपको ऑफर किए जाएंगे दो, जो कि है 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन। हाइब्रिड होने की वजह से यहाँ पर आप तकरीबन 24 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। वहीं दूसरा इंजन आपको मिलेगा 1.5 लीटर का सी एन जी इंजन, जिससे आप तकरीबन 23 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। और इसमें आपको ट्रांसमिशन मिलेगा 5 स्पीड का मैनुअल और 6 स्पीड ऑटोमेटिक। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं और यहाँ पर जितने भी सेफ्टी रिलेटेड फीचर्स हैं वो आपको बढ़िया ऑफर करवा दिए जाएंगे। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर को ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर 4 पर आती है जीप रेनेगेड। रेनेगेड एक 5 सीटर कॉम्पैक्ट SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 14 लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 23 लाख रुपीस के अंदर दिया जाएगा। कार में आपको बहुत ही बढ़िया लुक्स एंड डिज़ाइन मिलता है। कार बॉक्सी शेप में है लेकिन देखने में बहुत ही प्यारी लगती है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करते हैं तो फ्रंट में आपको सर्कुलर शेप में एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और फोर एक्स फोर की कैपेबिलिटी भी आपको दी जाएगी। बात करते हैं इसके इंजन के बारे में तो यहाँ पर आपको मिलेगा 1.5 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। वहीं आपको 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन भी दिया जाएगा। इंटीरियर से आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर 5 लोग ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 10.25 इंच का infotainment system, digital driver display, dual zone climate control, heads up display, 6 airbags, ABS, EBD, lane keep assist, सब कुछ आपको मिल जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो दोस्तों दिवाली 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर 5 पर आती है किया निरो। निरो एक 5 सीटर मिड साइज SUV है जो कि आप सबको बहुत पसंद आएगी। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी 11 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 20 लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। कार में आपको जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही डिसेंट मिलता है, पर कार देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करते हैं तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप दिया जाएगा, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको बड़ी सी एलईडी टेल लाइट और आपको बल्ब इंडिकेटर दिए जाएंगे। इसमें आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और 200 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा। इंजन इस कार में आपको मिलता है जो कि इसकी खासियत है, आपको इसमें दिया जाता है 1.6 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिससे आप तकरीबन 22 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको दिया जाएगा। बात करते हैं इसके इंटीरियर से तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 10 inch infotainment system, ambient lighting, digital driver display, steering wheel mounted control, smart cruise control, leather seat, safety के लिए 6 एयरबैग्स, ABS, EBD, ये सब कुछ आपको मिल जाता है। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो दोस्तों नवंबर स्टार्टिंग में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर 6 पर आती है Hyundai Santa Fe। Santa Fe एक बहुत ही कंफर्टेबल 7 सीटर SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 20 लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 30 लाख रुपए के अंदर दिया जाता है। जो कार में लुक्स है वो आपको बहुत ही बढ़िया दिया जाता है। देखने में कार सिंपल लगती है पर बहुत ही प्यारी लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाएंगे। 18 इंचेस के आपको अलॉय व्हील्स मिलेंगे और इसमें आपको 198 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। इंजन इस कार में आपको ऑफर किया जाएगा टू लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन। हाइब्रिड होने की वजह से यहाँ पर आपको जो माइलेज है वो तकरीबन 20 के एम पी एल तक का मिल जाएगा। सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और एट स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। थर्ड रो में भी आपको बढ़िया स्पेस मिलती है और सेकंड रो में भी आपको बढ़िया स्पेस दी जाती है। फीचर्स आपको मिलेंगे 12 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम, 12 इंच का T F T driver display, dual zone climate control, heads up display, wireless charging, ADAS system, six airbags, A B S, E B D, lane keep assist, cruise control, ऐसे बहुत सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो ये जो कार है यहाँ पर नवंबर स्टार्टिंग में लॉन्च हो जाएगी। नंबर सेवन पर आती है होंडा पायलट। पायलट एक बहुत ही रगेड 7 seater suv है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 20 लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 30 लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो काफ़ी बोल्ड और एग्रेसिव है, देखने में कार बहुत ही शानदार लगती है, बहुत ही बढ़िया लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। 20 इंचेस के आपको अलॉय व्हील्स मिलेंगे और इसमें आपको 205 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा। इंजन इस कार में आपको एक ही मिलता है जो कि है 2 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 8 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप सात लोग आराम से ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं और यहाँ पर जितने भी सेफ्टी रिलेटेड फीचर्स हैं वो आपको बढ़िया ही ऑफर करवा दिए जाएंगे। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो 30 अक्टूबर को ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर 8 पर आती है निसान तीरा। तीरा एक 7 सीटर suv है जो कि फॉर्च्यूनर को टक्कर देने वाली है। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी 30 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 40 लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जिस प्राइस सेगमेंट में ये कार आ रही है उसमें आपको बहुत ही बढ़िया लुक्स एंड डिजाइन मिलता है। देखने में कार बहुत ही बोल्ड एग्रेसिव, इसका जो रोड प्रेजेंस रहेगा वो आपको बहुत ही तगड़ा मिलने वाला है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करते हैं तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज का सेटअप मिलता है, वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। इसमें आपको 21 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और इसमें आपको 205 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा। इस कार में आपको इंजन ऑफर किया जाएगा 2.4 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन और 2.2 लीटर का डीजल इंजन, जिसमें आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 8 स्पीड डीएसजी ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप सात लोग आराम से ट्रैवल कर लोगे। जो कार में यहाँ पर फीचर्स हैं और जितने भी सेफ्टी रिलेटेड फीचर्स हैं वो आपको बढ़िया दिए जाएंगे। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो मिड नवंबर में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर 9 पर आती है टोयोटा ग्रैंड हाईलैंडर। ये एक बहुत ही गजब की 7 सीटर suv है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 30 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 40 लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। एक बहुत ही प्रीमियम 7 सीटर suv है ये। इसका जो लुक्स एंड डिजाइन वो बहुत ही प्यारा है, देखने में कार बहुत ही स्टाइलिश लगती है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करते हैं तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज का सेटअप मिलता है, विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाएंगे। 20 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और 200 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा। बहुत ही रिलायबल इंजन आपको इसमें ऑफर किया जाता है जो कि है 2.4 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन और 2.2 लीटर का डीजल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और एट स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप सात लोग आराम से ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि 12.3 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम, 12.3 इंच का TFT driver display, heads up display, blind spot, electric parking, ADAS system सब कुछ आपको दिया जाएगा। और ये जो कार है ये यहाँ पर दिवाली 2024 में लॉन्च होने वाली है।